साउंड सुनों इसके आप एक्जोस्ट सुन लेते हैं सो दोनाई बाइक्स में जो ना आपको अंडर वेली एक्जोस्ट मिलता है चाहे आप Duke 390 की बात करो चाहे फिर NS400 की दोनों की जो साउंड है वो अच्छी खासी है हाँ Duke 390 की थोड़ी सी शार्प है रेव जो ना कहीं ना कहीं आपको फील कराएगा ज्यादा सीसी वाला लेकिन वहीं पे इस NS400 की बात करते हैं ये इंजन जो है वो डोमिनार वाला है तो इसमें जो ना है वो उतना जादा एग्रेसिव फील आपको शायद देखने हो ना मिले मतलब उतना जादा स्पोर्टी करेक्टर देखने हो आना मिले इस इंजन का बट फिर भी आप लोग यदि इस बाइक को कंपेर करोगी ड्यूक चर्ण 90 से तो उससे पहले हम आपको बता दू ड्यूक चर्ण 90 की जो प्राइस है उसकी जो प्राइस है एक शोरूम आप मानके चलो तीन लाग ग्यारा जार के आसपास है लब तीन लाग प्लस आप मानो ओन्रोड जो आना भाई यह मेरे सहर में जाती है लगबग तीन लाग साथ जार के आसपास आपको पता है कि जब उसकी प्राइस जाद है क्योंकि उसके अंदर उसके अंदर फीचर जाद है तो वह बैस्ट है लेकिन यहां पर प्लस पॉइंट यह मिल जाएगा एंस को कि उसकी जो प्राइस आना वह कहीं ज्यादा कम है डूग 390 तो अपन कंपेर करेंगे सारी जो है यह बाइक खरीदते हैं दोनों ही बाइक्स अनमेरिड बोईज तो उनके लिए यह बाइक्स दोनों बनी है तो आपको बता दू सबसे पहले तो भाई दोनों के पास जो ना बजट लाइक है को जो वाला बंदा यह कि यह माई बगरा करा के तो वो डूग 390 भी ले ल 176, 178 मैंने देखी है एंड वहीं पे NS400 की बात करूँ तो अभी तक हमने वीडियो में देखी है 165 गई है हमने खुद इसको चलाया था बट मैंने टोपेंड नहीं किया seriously उसके बाद इसका जो टोपेंड है ना NS400 का कली मेरे को सुनने माया है कि 175 किसी बंदे ने लगाई है तो डिपेंड करता है वेट लेक बंदे का क्या वेट है तो वो थोड़ा हलका बंदा था उसने जो 175 टच कर दी बट मैं बोलना चाहूंगा कि NS400 की जो स्पीड है वो भी कम नहीं है तो यदि आप स्पीड के लिए ले रहे हो तो दोनों ही बाइक्स अच्छी है नेकड में जो कभी भी स्पीड आप लोग एक्सपेक्ट मत करना क्योंकि यह बाइक जो ना हाई स्पीड पे स्टेवल नहीं रहती है उसके बाद NS400 जो आना आपको कभी भी नाराज नहीं करेगी क्योंकि यह जो ना इतने कम प्राइस में पहले तो आप ले रहे हो उसके बाद आपको जो मज़ा देने वाली है ना फंटू राइड तो वो जो है डूक 390 भी देगी बाइस में प्राइस इतनी जाद है कि आपको लगेगा कि यार मैंने 4 लाग की बाइक लिया है और मेरे साइड वाला बंदा जो है NS400 ले रहा है वो बाइक उतनी भागा रहा है वो भी उतनी की भी है लेकिन बात करें वहीं फिचर बगर अगारे में तो NS400 में उतने Пडीमियम फीचर नि मिलते है जितने Duke 390 में है, Duke 390 में जो parts यूज की हैं, like suspension वगरा, जो यूज की है, adjustable suspension वगरा, वो शायद आपको Duke 390 में जो है, NS400 में नहीं मिलते हैं, NS400 में वो सारी चीजे हैं, जो आपको जो ना, मतलब, कुस कर देगी, एक तरीके से कम प्राइस में, लेकिन वो चीजे नहीं है, जो आपको भाई, बहुत rich feel कराएगी, वो आपको Duke 390 में feel कराएगी, ठीक है, तो Duke 390 में जो ना, बढ़िया premium parts दिये गए हैं, लेकिन वहीं पर बात करते हैं, NS400 की, तो NS400 में ना, सारी चीजे हैं, UST suspension भी है, dual channel ABS भी है, right by wire भी है, adjustable levers भी है, लेकिन सीन पता है क्या है आपे, इसमें जो ना, adjustable suspension नी है, पहली बात, उसके बाद इसके अंदर TFT screen नी है, उसके बाद इसके अंदर क्विक shifter वागर आनी है, लेकिन ये चीजे जो ना, इतनी ज़्यादा ज़रूरी मेरे को नहीं लगता की है, लेकिन जब price cut की बात की जाती है, कि जब price को control रखके, और तब आ प की, लेकिन पलसर जानी जाती है, अपनी most affordable, like pocket friendly के लिए, कि हाँ यार ये जो बाई का ना, ये एक pocket friendly जो है most affordable बलसर है, जो कि आपको 100cc के रेट में 125cc मिल जाती है, यही पर जो है, वही 1.85 लेक्स में आपको 400cc दे दी इन्होंने, तो ये जानी जाती है भाई, अपने price के ल ज़्यादा differences यहां पर नहीं है, जिसके पास ज़्यादा पैसे हैं, तो वह तो भाई Duke 790 ले ही सकता है, बट मैं ये बोलूँ हूँ, NS400 भी कम नहीं है, यदि आप इसके looks वगरा जम गए है, तो आप जोने इस bike को भी ले सकते है, क्योंकि इसके भी riding quality वगरा अच्छी है, और bike features वगरा भी अच्छे खासे दे देती है, turn by turn navigation तो ये भी दे रही है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि ये बहुत ही नीचे है, ये बोलूँ हां कि हाँ यार, ये यदि आपको Duke 390 100% दे रही है तो NS400 आपको 85% दे रही है, यदि आप 500 रुपे बचाना चाहते हो, तो I think NS400 best option ह और यदि आपको फुल फील चाहिए, एक premium naked वाली, तो आप Duke 390 की तरफ जाना, NS400 की test ride ले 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 लेना, यदि ये जमे तो भाई ये भी आप ले सकते हो, दोनों ही बाईक्स हो ना, काफ़ यादा premium अपने अपनी जगे है, और दोनों ही बाईक्स में बोल सकता हूं कि यार और premium features के साथ आती है, तो चले ये था एक चोटा सा comparison, कैसा लगा आपको नीचे comment box में ज़रूर बताना, बाकि मैं यदि आपकी जगे होता, तो भाई मैं डेटला ग्रुप है, नहीं बचाता या बचाता वो बात अलग है, बट हाँ मैं पहले देखता कि कौन सा product value for money है, तो हर टाइम आप टोपेंड नी मार रहे हर टाइम जो है आप स्टेंट बाजी नहीं कर रहे है, तो ये है कि आपको नोर्मली चलानी है 90 परसेंट हो, तो NS4 एंडेड हो आपे मेरे को best लगती, वरना Duke 390 मेरे को लेनी होती है, तो मैं तब लेता जब भाई मेरी city में बहुत तो ये सारी सीन थी भाई Duke 390 के लिए और यदि आपको long rights भी करनी है, पैसे भी बचाने है, तो भाई आप 1.5 लाग रुपए बचाओ, 1.5 लाग रुपए को अपने घुमने फिरने पे लगाओ, और NS4 एंडेड उठा लो, ये जो भाई का ना मतलब आ जाएगे भी showrooms में, इस मन्त के मिड तक आ जाएगी, 15-20 तारीक तक जो ना शौरमस में आ जाएगी, और डिलिवरी जो इसकी next month, जून के आसपास जो ही देने लग जाएगे, मतलब जून में first week के आसपास, तो आप लोग अब मेरे को बताओ नीचे comment box में कि आप लोग Duke 390 लेना चाहोगे, या फिर भाई NS400, अब एक और कड़वा सच पताता हूँ, भाई ये जो बाई के ने NS400, इसका competition पता है किस से होता है, इसका competition Duke 125 से होता है, मतलब जिस प्राइस में Duke 125 दे रहे हैं उस प्राइस में आपको ये NS400 दे रहे हैं, तो ये चीज भी कहीने कहीं आप देखो ना, तो वै नहीं है नहीं जो लॉंच कर दे, तो ये जो चीज़े काफी बढ़ी है, डोमिना 250 वो भी सेम प्राइस में आती है, 1.85 लेक्स एक चोरूम में, उसके बाद Duke 200 वो दो लाक क्रोस कर जाती है, तो आप लोग Duke 90 से पहली बाद तो भाई comparison करी नहीं सकते इसका लेकिन कर भी रह हो, तो मैंने आपको सारी चीज़े बता दी कि क्या हो सकते है, आप इसको उसके साथ compare करते हो, तो आपको बताए, डोमिनार वाला इंजन भी पहले KTM का ही इंजन है वो, तो अभी KTM में थोड़ा सा और ज्यादा sport इंजन इनों ने डाल दिया, और ज्यादा aggressive इंजन डाल द मैंने ये सब चीज़े जहन नहीं बताई कि इसमें क्या size का tear मिल रहा है, जो चीज़े थी ना, वो मैंने आपके साथ clear कर दी है, कि हाँ यार, ये सारी चीज़े हैं, जिसके विएसे आप ये ले सकते हो, और वो ले सकते हो, तो चलो यार, ये था आज की वीडियो में कोई मिलते नेक्स देम तब तक के लिए, जैहने बने मातरम, लव विल गाईस